हेलो एंड वेलकम दोस्तों, आज की वीडियो में बात करूंगा बहुत सारे यूज़रों को ये वाली प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा फेस करने के लिए मिलती है और इसका सॉल्यूशन और सारी चीज़ें आपको कवर करके देने वाला हूँ। तो गाइस यू हैव मतलब you already have existing AdSense account, यानी कि तुम्हारे पास पहले से ही AdSense अकाउंट है और आपने जो है दोबारा अप्लाई किया है, यानी कि आपने पहले से बना लिया था, गलती से बन गया है या आपने जेन्युइन तरीके से बनाया, उससे मैटर नहीं करता। तो गाइज़ अगर आप अपनी वेबसाइट के लिए AdSense अकाउंट यूज कर रहे हैं तो वहाँ पर आपको मैं बता देता हूँ कि आप अपनी वेबसाइट को तो डायरेक्टली आप अपने मेन AdSense से जोड़ सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन आपको ईमेल आईडी का पता ही नहीं है कि ये किसकी ईमेल आईडी है, तो उसके उन उस कंडीशन में भी आपको क्या करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। और आप चाहते हैं कि ये वाला भी AdSense आपके पास रहे और आप एक न्यू AdSense भी रखें, तो तीनों चीज़ों को मैं कवर करूंगा कि कैसे कैसे आप वेबसाइट की पहले बात कर लेते हैं। छोटा सा पॉइंट हो रहेगा तो पूरा वीडियो आप ध्यान ध्यान से देखते रहना एक एक पॉइंट को। जब आप AdSense अकाउंट पर होते हैं, ठीक है, जब आप AdSense को कनेक्ट करने की कोशिश करते हैं तो वेबसाइट पर सबसे पहला ऑप्शन ये वाला मिलता है, ठीक है, मैं आपको यहाँ पर समझा रहा हूँ। यहाँ पर जो ये है साइट, ठीक है, साइट पे जैसे ही क्लिक करेंगे आप यहाँ पर 50 से ज़्यादा अपनी साइडों को ऐड कर सकते हैं। ऐसा इसमें गूगल का रूल है कि भाई आप 50 से ज़्यादा साइडों को यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। साइड ऐड करने के लिए यहाँ पर ऐड साइड पर क्लिक करना है। ऐड साइड पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको यूआरएल वगैरह आपको फिल्ड करना पड़ेगा। वो चीज़ें मैं है नेक्स्ट वीडियो में किसी में कवर करूँगा कि वेबसाइट को कैसे कनेक्ट करते हैं। तो ये आपका सिंपल सा हो गया। आप अगर न्यू न्यू वेबसाइट बनाई है और आप जो उस पर आ रहा है ऑलरेडी आपके पास साइड है तो आप जो है उसे कर सकते हैं। तो ये तो साइड वाली प्रॉब्लम सॉल्व कर दी है मैंने, जो भी है आपके पास ऑलरेडी है तो आप चाहें तो आप एक न्यू आप नेक्स्ट पॉइंटों की ओर बढ़ते हैं, जो कि आपको बहुत ज़्यादा यूट्यूब वालों को बहुत ज़्यादा सोल है कि वो चाहते हैं कि एक अलग AdSense बनाए। तो गाइस एक यहाँ पर अगर आप मेल चेक करेंगे, सबसे पहले मेल में आपको सीधा लिखा हुआ है कि यहाँ पर जो है एक पर्सन के लिए एक ही AdSense अकाउंट अलाउ होता है, यानी कि मैं अगर <clears throat> मैं अगर एक ही AdSense अपने नाम से चला सकता हूँ, अब मैं दो AdSense अपने नाम से नहीं चला सकता, ऐसा गूगल का रूल है। मैं मेरे नाम से एक ही एड्रेस पर दो AdSense कतई नहीं चलेंगे। तो मतलब कि मेरा मोबाइल नंबर सारी चीज़ें ट्रैक हो जाती हैं ऑनलाइन गूगल पर, तो ये चीज़ें ये फाइन कर लेते हैं और उसके बाद आपकी वेबसाइट को मतलब आपके गूगल AdSense को ये एक्टिवेट ही नहीं करते, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है AdSense only one person allow allow, ये सारी चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई हैं बाकायदा, आप ये चीज़ें पढ़ सकते हैं। तो यहाँ पर दो कंडीशन हमें मिलती हैं। फर्स्ट, या तो आप इसी से कनेक्ट कर लीजिए, ठीक है, आप चाहते हैं कि भाई इसी से कनेक्ट कर लीजिए, लेकिन मैं नहीं चाहता कि मैं इससे ही कनेक्ट करूं, क्योंकि वो यूट्यूब चैनल मेरा अलग है और बाजी चांस किसी भी कारण से मेरा AdSense किसी भी यूट्यूब चैनल पे अनलीगल एक्टिविटी आने के कारण मेरा AdSense ब्लॉक हो जाता है, वो चीज़ें आ जाती हैं, आपने इस चीज़ों को देखा होगा। तो इस वजह से मैं दोनों चैनल को एक ही एक ही चीज़ पर ख़तरे में नहीं डाल सकता। तो यहाँ पर दूसरा ऑप्शन मिलता है, आप जो है यहाँ पर कैंसिल वगैरह यहाँ पर लिखा हुआ है कि आप उसे कैंसिल कर दीजिए और आपका जो है ये कैंसिल भी नहीं होगा। आपको क्या-क्या चीज़ें करनी पड़ेंगी मैं आपको एक एक पॉइंट आप ध्यान से देखना है यहाँ से वीडियो को, और आप जो है सबसे पहले आप क्या करना है मैं आपको यहाँ पर समझाता हूँ। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर थ्री लाइन पर क्लिक करना है। थ्री लाइन पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपके पास जितनी भी ईमेल आईडी होंगी सब ईमेल आईडी आपको खुल जाएंगी। सबसे पहले आपको जो है जैसे ही आप कौन सी भी जीमेल आईडी को चॉइस करना चाहते हैं वो जीमेल आईडी जिस पर भी आपने अपना AdSense बनाया है, ठीक है, तो वो वाली अकाउंट की ईमेल आईडी चॉइस कर लेना है, ठीक है। चॉइस करने के बाद मैंने फेस किया था तो मैंने अपना चेंज किया था तो वो मैं आपको बता रहा हूँ। उसके बाद मैनेज your account पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको इसका टोटली ही नाम चेंज कर देना है, ठीक है। सबसे फर्स्ट आपको यहाँ पर नाम चेंज कर लेना है। मैं आपको बता देता हूँ कहाँ से आपको नाम वगैरह यहाँ पर चेंज करने का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर आपको नाम चेंज करने के लिए इन्फो में जाना है। इन्फो में जाने के बाद आपको यहाँ पर नाम वगैरह सब चीज़ यहाँ पर आपको दिख जाएगी, आपकी डेट ऑफ बर्थ वगैरह यहाँ पर आपको अपना नाम वगैरह यहाँ पर चेंज कर लेना। गलती से भी आ, दूसरी ईमेल आईडी जो मैंने जिस, जिस पे AdSense है वो यहाँ पर कनेक्ट नहीं होनी चाहिए। मोबाइल नंबर उससे कनेक्ट है तो वो भी आप चेंज कर लेना यहाँ से। एक्चुअली में ये तो है नहीं किसी भी नंबर से, तो मैं आपको एक छोटा-छोटा पॉइंट यहाँ पर बता रहा हूँ। तो यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर भी उस अकाउंट से लिंक नहीं होना चाहिए जो कि आपका पर्सनल, जिस पर भी आपने AdSense अकाउंट लिया हुआ है, तो उस नंबर से आपका अकाउंट लिंक नहीं होनी चाहिए। दूसरे अकाउंट दूसरे नंबर से यहाँ से अलग कर लेना, ठीक है। अलग और आप इसको ध्यान से देखना, सबसे फर्स्ट यही मैं आपको समझा रहा हूँ। यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पर आपको ना ही वो वेरिफिकेशन में होनी चाहिए, ना ही किसी में होनी चाहिए कि भाई टू वेरिफिकेशन के लिए कोड मंगाना है उस पर, या बैकअप के लिए आपने ईमेल दी हुई है, तो आप ऐसी इस चक्कर में आपका ईमेल मतलब ये आपका AdSense फंस सकता है, तो आप वो भी रिमूव कर लेना वहाँ से, ठीक है। अगर फिर यहाँ पर दूसरी चीज़ें और भी बताता हूँ, यहाँ पर आपको मिलेगा एड्रेस, ठीक है। यहाँ पर आपको लोकेशन में जाना है, ठीक है। मैं एक सेकंड आपको बता देता हूँ कि लोकेशन में जाने के बाद सबसे फर्स्ट पेमेंट मेथड, ठीक है, लोकेशन मैं अभी बाद में कवर करूँगा, पर सबसे फर्स्ट आपको आपको यहाँ पर जाना है पेमेंट मेथड में। पेमेंट मेथड में जाने के बाद यहाँ पर आपको गूगल का सारा डाटा इसका मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर जो है आपका गूगल पे का नंबर या जी पे का नंबर कहीं ना कहीं शोर कर रहा होगा और उसमें भी सेम ही चीज़ें यूज हो रही होंगी। तो यहाँ से क्या करना है आपको जो है आपको इसमें ओनली रिडीम कोड पर की रहने देना और बाकी आप यहाँ से जो है सब चीज़ यहाँ से रिमूव कर लेना अपना, ठीक है। एक बार यहाँ पर खुलने दो, मैं आपको एक बार समझा देता हूँ। इस पेमेंट मेथड में आने के बाद आपको यहाँ पर थ्री लाइन आपको
खोलिए ना हमारी।
तो गाइस सबसे पहले आपको यहाँ पर थ्री लाइन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो है, यहाँ पर आपको ऐड मतलब कि लोकेशन एड्रेस वगैरह यहाँ पर आपको दिख जाएगा, जो कि आपको चेंज करना है, जो कि तो गाइस यहाँ पर आपको अपना एड्रेस दिखेगा। तो लेकिन ये बोल रहा है कि ये जो एड्रेस है ये लेजेंडरी एड्रेस है, ठीक है, इसे आप सेटिंग से ही चेंज कर सकते हैं। तो सेटिंग में ही आपको इसको एड्रेस को चेंज करना है, ठीक है। यहाँ पर सेटिंग पे क्लिक कर लेना और यहाँ पर जो मैं आपको वो भी समझा देता हूँ कि कहाँ पर आपको जो है एड्रेस वगैरह आपको दिखेंगे अपने।
तो गाइस अगर आपको AdSense मतलब अपना एड्रेस वगैरह फिल्ड करने के बाद अब मतलब कि वो आपको सेटिंग में मिल जाएगा, ठीक है। या तो आप गूगल की AdSense मतलब यहाँ की सेटिंग से भी चेंज कर सकते हैं, उसे मैं बाद में बताऊंगा। लेकिन आप यहाँ पर एक चीज़ समझ लीजिए कि अगर आपको अपना AdSense क्लोज़ करना है और आपके पास ईमेल आईडी है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर क्लोज़ अकाउंट पर क्लिक करना है और इसे टेम्परेली नहीं करना है, इसे परमानेंटली करना है। वहाँ पर दो ऑप्शन मिलेंगे, टेम्परेली और एक मिलेगा परमानेंटली, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर क्लोज पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जो दो ऑप्शन दिखेंगे, ठीक है। जैसे आप यहाँ पर दो ऑप्शन मिलेंगे, एक टेम्परेली और एक मिलेगा परमानेंटली, ठीक है। तो आप दोनों में से कोई सा भी चॉइस करेंगे तो उसके बाद हो जाएगा। तो मेरा थोड़ा इंटरनेट इशू है तो मैं थोड़ी सी सी चीज़ें आपको आ, मतलब कि समझा नहीं पा रहा हूँ। तो यहाँ पर आपको जो है अपना मोबाइल नंबर वगैरह यहाँ पर भी आपको चेंज करने के लिए मिल जाएगा और यहाँ पर जो है आपको ये चीज़ें भी आप चेंज कर लेना वहाँ पर जाकर, ठीक है। और यहाँ पर अपना नाम जो है, ये यहाँ पर जो नाम है वो भी चेंज कर लेना, ठीक है। ये होता है प्रोसेसिंग यहाँ पर जो है, ठीक है, गूगल AdSense में ही जाना है और इसे इसे भी चेंज कर लेना है, ठीक है। यहाँ से आप अपना ये भी चेंज कर लेना। उसके बाद मैं आपको बता देता हूँ कि आपको करना क्या है और जब ये सारी चीज़ें आप कंप्लीट कर लेते हैं तो उसके बाद आपको क्या करना है। यूट्यूब वाले ही उसमें जाना है, ठीक है। यहाँ पर जो क्लिक कर कर आप यूट्यूब वाले पे चले जाना, मेन वाले पे, ठीक है। और यहाँ पर जो है आपको ये ऑप्शन मिलेगा, ठीक है, यहाँ पर टिक करना है, ठीक है। उसके बाद आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है, ठीक है। सबमिट पर क्लिक करने के बाद ऑटोमेटिक आपका कुछ ऐसा ऐसा आएगा, तो कुछ ऐसा सिस्टम आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर ग्रीन ग्रीन चलने लग जाएगा और ये जो दोबारा से चेक इन में चला जाएगा, ठीक है। यहाँ पर ऐसा बोल बोलने लगेगा कि आप या तो अपनी वाई टी स्टूडियो भी चेक कर सकते हैं और वाइट मतलब वाई टी स्टूडियो में जाकर चेक कर लीजिए वहाँ पर अप्रूवल हुआ या नहीं हुआ। और गाइस आप यहाँ पर भी चेक कर सकते हैं, होम स्क्रीन पे जाएंगे तो आपको ये ग्रीन ग्रीन दिख जाएगा, ठीक है। सबसे फर्स्ट वाला आपको ग्रीन ग्रीन दिख जाएगा तो आपका AdSense जो है एक्टिवेट हो जाएगा। आप यहाँ पर प्रूफ के साथ देख लीजिए कि यहाँ पर जो है मैंने अपना AdSense जो है दो बना लिए, मतलब कि मेरे दोनों AdSense या इस टाइम इस समय वर्किंग में। और मैं अपनी वाई टी स्टूडियो में भी दिखाता हूँ तो वो भी प्रोसेसिंग में चला गया है। वाई टी स्टूडियो में भी आप देख लेंगे साइनिंग your Google AdSense और यहाँ पर इन प्रोसेसिंग में दिखा रहा है, आप देख सकते हैं, ठीक है। और ये आप इस तरह से सॉल्व कर सकते हैं और आपका हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। अगर बाजी चांस आपका नहीं होता है तो आप एक काम करना, एक न्यू ईमेल आईडी बनाना, बिल्कुल फ्रेश न्यू, और उसमें आपका कोई भी ऐसे चीज़ें लिंक नहीं होने चाहिए। उस पर आप एक AdSense बनाना और अपने ही नाम पर मत बनाना। अगर आप चाहते हैं कि भाई आपके दोनों AdSense account चलें, आप अपने फैमिली के नाम पे बना सकते हैं, अपनी मम्मी के नाम पे बना सकते हैं, अपने भाई के नाम पे बना सकते हैं। तो आप अपनी फैमिली मेम्बर के नाम पे बना लेना और आपका जो है हंड्रेड परसेंट ये वर्किंग हो जाएगा। तो thank you guys, I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो पसंद आई तो लाइक करो और कोई भी डाउट रहता है, कोई भी क्वेश्चन रहता है तो नीचे छोड़ देना। और आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो प्लीज़ आपको मैं अपना कॉन्टैक्ट नंबर शेयर कर दूंगा, आप मेरे से पर्सनली ही कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अबाउट में जाकर आपको मिल जाएगा, आप मैं पर्सनली आपकी हेल्प कर दूंगा इस चीज़ के लिए, अगर कोई भी आपको ऐसी प्रॉब्लम आती है इन फ्यूचर भी और आपको अभी भी। तो मैं बहुत सारे यूज़रों की हेल्प करता हूँ, तो आपकी भी करूँगा। और तो बाय बाय गाइस, जय हिंद, जय भारत।